तो जय माता की राधे राधे आप सभी को। तो आज है नवरात्रि का सातवां दिन, माँ कालरात्रि का दिन है। माता रानी आप सभी के ऊपर अपनी कृपा बनाए रखें। तो मेरा यहाँ पे सुबह सुबह का पूजा सेवा भोग सब चालू है। इसमें मैं थोड़ा थोड़ा ही आप सबको दिखाऊँगी क्योंकि मैं अगला वीडियो डाल चुकी हूँ। उस पर मैं पूरा नौ दिन किस तरह से पूजा करती हूँ वो मैंने इसमें बताई हुई हूँ। इसके लिए मैं बताते बताते एक ज़रूरी सा आप सबको उपाय बताने वाली हूँ जो कि बहुत ही कारगर है और एक्सपीरियंस वाला है, तो आप सब ज़रूर करना। तो चलिए मैं सबसे पहले देखिए मैं आप सबको ये भोग दिखा दे रही हूँ भगवान का फ्रूट का। अभी इस सीज़न में आम नहीं आया है तो ढूंढ के आम आया है भगवान जी के लिए, क्योंकि हम लोग सबसे पहले भगवान जी को ही भोग लगा देते हैं, माता रानी को उसके बाद खाते हैं। और ये सुंदर सा हार का आप सब भी दर्शन कर लीजिए, बहुत सुंदर हार लग रहा है। आजकल माता रानी का ना बहुत सुंदर सुंदर हार मेरे हस्बैंड लेके आते हैं। तो चलिए मैं इनको पहना के और आप सबको उपाय बताती हूँ। ये नवरात्रि को अभी तीन दिन और बचे हैं, तो इस तीन दिन के अंदर आप इस उपाय को कभी भी कर सकते हैं। तो आपके आजू बाजू में जहाँ पे भी माता रानी का मूर्ति बैठा हुआ है वहाँ पे आप पूजा के थाली में धूप दीप जो भी फूल वगैरह है वो ले लीजिए और एक लाल कलर का रेशम का कपड़ा ले लीजिए। अगर रेशम का कपड़ा नहीं मिल रहा है तो सॉफ्ट कपड़ा लीजिए, लेकिन सॉफ्ट रहे और माता रानी का एकदम प्रिय रेड रहे, उसी कलर का कपड़ा ले ले। कपड़ा छोटा बड़ा रुमाल के साइज़ के ले सकते हो आप। तो उस कपड़े को ले जाके जब माता रानी का आप पूजा कर लेंगे उसके बाद उस कपड़े से माता रानी का एकदम हल्के हाथ से पैर पोंछ लीजिए उस कपड़े से, मतलब उनके पैर पे घुमा के पोंछ लीजिए। पोंछने के बाद अपने मस्तक पे लगा के उस कपड़े को आप अपने घर पे ले आके अगर आप अपने लॉकर में रख दे या फिर अगर जॉब करती है तो अपने बैग में रख ले या फिर कॉलेज जाते तो अपने बैग में रख ले, यानी कि जिस भी काम पे जहाँ पे आप रखेंगे आपको पक्का एक साल के अंदर इसका परिणाम ज़रूर मिलने वाला है। क्योंकि ये एक्सपीरियंस का उपाय है, मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि आप सब मेरे यूट्यूब फैमिली बन रहे हैं हैं और सब्सक्राइबर है, इसके लिए मैं सोची आप सबको उपाय ये बता दूँ जिससे कि आप सबको भी इसका भी थोड़ा फ़ायदा हो जाए। और ये उपाय करने के बाद आपको किसी को बताना नहीं है, जब आप कर रहे हैं कोई देख लिया तो अलग बात है, लेकिन सबको बताना नहीं है, चुपचाप से करें, आपको एक साल के अंदर ही आभास हो जाएगा कि मैंने ये किया था। तो यही मेरा उपाय था। अब आप तो आप सबको उपाय बताते बताते मेरा पूजा सेवा भोग आरती सब हो चुका है। माता रानी के सुंदर से स्वरूप का आप सब भी दर्शन कर लीजिए, बड़ी ही सुंदर लग रही हैं। और उसके बाद मैं आप सबको अपने जवारे का आज दर्शन कराऊंगी। मेरा आज सातवां दिन है, तो ये है मेरा जवारा, आप सब भी दर्शन कर लीजिए। आप सबके जवारे कैसे आए हुए हैं कमेंट में मुझे ज़रूर बताना। और सात दिन के बाद आपको जवारे में किस तरह से पानी डालना है वो मैं आप सबको आज बताऊंगी। तो देखिए, आप एक बर्तन में पानी लीजिए, फूल से या फिर कोई छिड़कने वाला पत्ता हो उससे लेके इस तरह से हल्के हल्के हाथ से आप पानी डालिए। इस तरह से पानी डाल के इसको हरा भरा बनाए रखें, क्योंकि अभी तीन दिन बाकी है। और ज़्यादा पानी डाल देंगे ना तो एकदम वो हो जाएगा और टूट जाएंगे। अगर हल्के से पानी डालेंगे ना तो ये थोड़ा गिर जाती हैं। तो इसी तरह से आप आराम से पानी डालें, टाइम दे के पानी डालें, तो इस तरह से आप पानी डाल सकते हैं। और अगर आपके अंदर जो इसके अंदर कलश रखा है ना, उसका पानी सूख गया है, तो उसमें आपको कैसे पानी डालना है वो भी मैं आपको बता रही हूँ।
तो आपने।
जो जवारे के अंदर कलश रखा है, अगर उसमें आपको लग रहा है पानी सूख गया है, तो इस तरह से ये पत्ते को पकड़ लीजिए, जो पत्ता कलश पे रखा हुआ है उसी के सहारे से आप एक छोटे से बर्तन में पहले गंगा जल डाल लीजिए, उसके बाद पानी डाल के फिर उसमें जल उसी के सहारे से आप इस तरह से सरका देंगे तो अंदर बहुत आराम से पानी चला जाता है। ये चीज़ मुझे पंडित जी ने बताया है, इसमें कोई दोष नहीं है। जो मुझे गुरु मंत्र दिए उन्होंने बताया है, क्योंकि माता रानी के सामने कलश सूखा भी रहना सही नहीं है और कलश में पानी भरना गलत बात नहीं है, क्योंकि मैं इसके लिए पहले क्लियर कर दे रही हूँ, कोई मुझे कमेंट ना करे कि मतलब आपने गलत किया, उसमें डाला है कलश में पानी तो नहीं डालना चाहिए। तो जो मुझे पता है मैं आपको वो शेयर कर रही हूँ, जो मैं करती हूँ, अगर मुझे ज़रूरत पड़ती है तो मैं करती हूँ, वही मैं आप सबको शेयर करूँगी और कोई गलत बात नहीं शेयर करूँगी क्योंकि उसका पाप मुझे भी लगेगा। तो अगर आपके कलश का पानी इस तरह से सूख गया है तो आप इस तरह से डाल सकते हैं, इसमें कोई दोष नहीं रहेगा। फिर भी मैं यही कहूँगी, अगर आपको सही लगे तो ही आप ऐसा करें, वरना ना करें, क्योंकि मैंने बस अपना एक आइडिया शेयर की हूँ और जो मुझे ब्राह्मण ने बताया था इसके ऊपर मैंने एक shortvideo भी डाली हूँ अगले साल का। तो बस वीडियो को मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। अगर आप सबको थोड़ा भी अच्छा लगता है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, क्योंकि इस टाइम पे वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है। माता रानी के सेवा पूजा करने के बाद जो मेरे लिए टाइम रहता है खाने पीने का, उसको मैं आगे पीछे करके वीडियो डालने की कोशिश करती हूँ। और आप अपने पहचान वाले को भी वीडियो ज़रूर शेयर करें, जिससे कि उनको भी मालूम पड़े। तो जय माता की, राधे राधे आप सभी।